हाँ जी तो आज हम अपने पुराने प्राइमरी स्कूल में आए हैं। ये है हमारा प्राइमरी स्कूल जहाँ से हमने पाँचवीं तक की शिक्षा ली है। ये सौ साल से भी पुराना स्कूल है, अब ये बंद हो चुका है क्योंकि यहाँ अब बच्चे नहीं हैं। बच्चे क्यों नहीं है? क्योंकि लोगों ने थोड़ा, लोगों की थोड़ी इनकम हो गई है, लोग यहाँ से पलायन कर चुके हैं और पलायन करने के रीज़न भी हैं। रीज़न ये है कि हर किसी को अपने बच्चों के भविष्य को आगे बढ़ाने की होड़ है और बढ़ाना भी चाहिए। किसी ने कोई कमिटमेंट नहीं किया कि हाँ मैं ही पहाड़ों को आबाद करूँगा। जो लोग मेट्रो सिटी में बैठ के ज्ञान देते हैं, लोगों को पहाड़ नहीं छोड़ना चाहिए। मेरी उनसे एक सलाह ये है कि उन लोगों को ये चीज़ पहले खुद पे इम्प्लीमेंट करनी चाहिए कि वो क्यों छोड़ के गए थे और किस वजह से गए थे। अब क्यों ना आदमी पहाड़ छोड़े, उसकी एक छोटी सी झलकी मैं आपको बताता हूँ। ये अब जब हमने यहाँ इस वाले स्कूल में पाँचवीं तक परीक्षा दी, उसके बाद आठवीं तक के लिए घर से उस आ, कम से कम तीन किलोमीटर आगे एक स्कूल है, वहाँ तक आठवीं तक होती है। उसके बाद की कहानी तो उसके बाद शुरू होती है। अब आप नौ से बारहवीं तक की एजुकेशन कहाँ लोगे? ये आप रास्ता देख रहे हैं नीचे को, ये देखिए, ये जो नीचे तक जाता है वो नीचे नदी है, नदी से ऊपर को एक पहाड़ी सी चढ़ रही है और ये देखो ऊपर वो सामने रोड सी दिख रही है, रोड से एक किलोमीटर आगे वहाँ पे जो है नौ से लेके बारहवीं तक के स्कूल है। तो मैं खुद यहाँ से डेली वहाँ अप डाउन करता था और सुबह सात बजे का स्कूल होता था। आप सोच सकते हो कि एक बच्चा जो हार्डली तेरह चौदह साल का है, उसके कंधे में बैग है और यहाँ से कितने बजे घर से निकलता होगा कि उसको चार पाँच किलोमीटर यानी कि एक किलोमीटर डाउन और दो किलोमीटर अप चढ़ने के लिए, दो तीन किलोमीटर अप चढ़ने में कितना टाइम लगता है, उसे सात बजे की प्रेयर भी अटेंड करनी है। कई बार ऐसा भी होता था कि मार भी पड़ती थी क्योंकि लेट हो जाते थे। तो टीचर्स इस एक्सक्यूज़ को नहीं मानते थे कि हाँ तुम दूर से आते हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर आना है तो टाइम पर आओ। और सोचो उन माँ बाप के बारे में जो अपने बच्चे को जो है इस जंगल में, इस भीषण जंगल में, इसको जंगल नहीं कहेंगे, इसको भीषण जंगल, क्योंकि यहाँ जंगली जानवर अभी भी हैं, उस टाइम पे भी थे। यहाँ से अकेले अपने बच्चे को वहाँ भेज देते थे। और मेरे मम्मी पापा जहाँ पे मैं भी खड़ा हूँ, जहाँ से मैं वीडियो बना रहा हूँ, यहाँ से खड़े होके देखते थे कि हाँ मेरा बच्चा नदी क्रॉस करके ऊपर पहुँचा कि नहीं पहुँचा। जब तक हम वहाँ ऊपर तक नहीं पहुँच जाते तो वो लोग यहाँ पर खड़े रहते थे कि हाँ पहुँच गया है। वहाँ जाके हमने ट्वेल्थ तक के एग्ज़ाम हमने वहाँ दिया, वहाँ तक की ट्वेल्थ तक की शिक्षा हमने वहाँ ली है। उसके बाद फिर कहते हैं ना कि हाँ लोग यहाँ से क्यों गए? अब कहानी शुरू होती है कि भाई आगे क्या? क्योंकि ट्वेल्थ करने के बाद तो कुछ होता नहीं है। फिर आपको आगे कॉलेज भी करना है तो कॉलेज करने के लिए आपको यहाँ से कम से कम जो नियर अबाउट कॉलेज है यहाँ का, बेसिक कॉलेज जिसे कहते हैं, जिसको लोग कहते हैं ठीक है, कुछ नहीं करना तो कॉलेज कर लो, वो वाला कॉलेज जो है, वो कम से कम यहाँ से चालीस किलोमीटर दूर है। अब एक आदमी जिसकी कोई इनकम नहीं है, जो आदमी खेती पे डिपेंड है यहाँ पे, जिसका कोई यहाँ सोर्स ऑफ़ इनकम नहीं है, उसकी जॉब नहीं है, वो अपने बच्चे को चालीस किलोमीटर रोज़ अप डाउन वो भी गाड़ी से करवाना उसके लिए पॉसिबल ही नहीं है। बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। अगर कोई कर भी लेता है कि चलो किसी के माँ बाप की थोड़ी अदर इनकम या कोई तरह की इनकम या कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, अगर वो करवा भी लेते हैं तो वो उनका अलग है। तो इसलिए लोग यहाँ से सोचते हैं कि यार नहीं, मैं बाहर चला जाऊँ, वहाँ जाके कुछ काम करूँ और फिर अपनी एजुकेशन भी लूँ, और कोई ज़रिया नहीं है। अच्छा तीसरी चीज़, आदमी की जो बेसिक नीड है आज के डेट में, यहाँ आपको पानी की कमी नहीं मिलेगी, राशन की कमी नहीं है, वो चीज़ ठीक है, लेकिन इंसान की ज़रूरतें कुछ और भी होती हैं। उसको अच्छी एजुकेशन चाहिए, उसको अच्छी मेडिकल फैसिलिटी चाहिए, और साथ ही साथ एक अच्छा इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट यहाँ बहुत अच्छा है, एकदम कूल, कहीं कोई दिक्कत नहीं। इतनी गर्मी में भी जिस टाइम पे दिल्ली में या अदर कंट्रीज़ में आप देखते हो कि यहाँ लोग गर्मी की वजह से मर रहे हैं या ह्यूमिड ह्यूमिडिटी जो है एट्टी एट्टी फाइव तक पहुँच गया है, यहाँ पे एकदम कूल है, कोई ह्यूमिडिटी नहीं है। मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, कोई स्वेटिंग नहीं हो रही, कोई पसीना नहीं है। और जबकि यहीं यहाँ से एक सौ किलोमीटर दूर जहाँ हल्द्वानी में मैं रहता हूँ अभी, वहाँ पे इतना बुरा हाल है कि मत पूछो। और यहाँ ना कोई एसी की ज़रूरत नहीं, no cooler, no fridge, no fan, इस तरह का माहौल है। अब यहाँ पे रोडें बन गई हैं, इवन दो एक नहीं बहुत सारी रोडें बन गई हैं, एक के ऊपर एक, लेयर के लेयर, हर जगह वही दिख रहा है कि road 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 road. अगर ये रोड उस टाइम पे बन गई तो आज से दस साल या बारह साल पहले रोड बन गई होती तो यहाँ से पलायन बिल्कुल नहीं हुआ होता, क्योंकि लोगों की कनेक्टिविटी का एक ही जरिया होता है रोड, जो यहाँ थी नहीं। अब यहाँ गांव-गांव में लाइट है, और आज से दस साल या बारह साल पहले यहाँ कोई लाइट नहीं थी, लोग टेबल लैंप लगा के पढ़ते थे। तो सोचो, हम लोग कहते हैं कि यहाँ कौन सी सरकारों ने क्या किया, सरकार कुछ नहीं करती है, कुछ लोगों की विल भी होती है, लेकिन दीवार पर सर मारने से तो कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन कहते हैं ना, thanks to Atal ji जिन्होंने ये घर घर गांव-गांव में रोडों का वो किया था, उसकी वजह से आज ये रोडें बन गई हैं। अच्छी रोडें हैं, मैं खुद इन पर ट्रैवल कर चुका हूँ।
मेडिकल की बात करें तो यहाँ से एक जो बेसिक मेडिकल होती है आदमी को ना मतलब मैं ये कह सकते हैं कि बेसिक मेडिकल जैसे किसी को बुखार भी आ गया, अगर उसको अपना टेस्ट कराना है कि भाई वो कहाँ जाए तो यहाँ से उसको टेस्ट कराने के लिए कम से कम 40 से 45 किलोमीटर डिस्टेंस में जाके उसको एक बेसिक मेडिकल फैसिलिटी मिलती। मैं हॉस्पिटल की बात कर ही नहीं रहा हूँ, बेसिक मेडिकल। हॉस्पिटल के लिए उसको कम से कम 80 या 90 किलोमीटर दूर जाना पड़ेगा, या तो वो हल्द्वानी पहुँचता है या वो अल्मोड़ा जाता है। तो भाई सवाल ये है कि जो इस चीज़ का ज्ञान दे रहे हैं कि लोग यहाँ से क्यों जा रहे हैं, भाई क्यों ना जाएँ? क्या आप ही लोगों को हक है कि आप अच्छी मेडिकल फैसिलिटी, अच्छी एजुकेशन, तुम्हारे बच्चे आगे बढ़ें, उसके लिए तो तुम बायस्ड हो जाते हो और लोगों को कहते हो कि आप लोग यहीं रहिए, यहाँ बहुत अच्छा माहौल है, तो आप भी आइए ना। आपको किसने मना किया है? अब तो आपके बच्चे पढ़ लिख गए हैं, आपने मेट्रो सिटीज़ में अपने घर बना लिए हैं, करोड़ों के घर बना लिए हैं, अब आप लोग रिटायर भी हो चुके हैं, आपके बच्चे इधर उधर सेटल हो गए हैं, कोई बाहर सेटल हो गया, कोई कोई बेंगलोर में होगा, कोई कहीं होगा। आप क्यों वापस नहीं आ रहे हो? आप अभी भी वहीं अपने कूले टिकाए हुए हो और यहाँ के लोगों को कहते हो कि तुम यहाँ से बाहर मत जाओ। क्यों? आपको अपने बच्चों के भविष्य की चिंता है, इनको नहीं है। क्या इनको ये राइट नहीं बनता कि ये भी अपने बच्चों के भविष्य के बारे में सोचें? बिल्कुल बनता है। तो इसलिए ज्ञानी लोग ज़्यादा ज्ञान ना दें पहाड़ छोड़ने के लिए। जिसको ज्ञान देना है वो पहले खुद आए, फिर कहे कि हाँ भैया मैं वापस आ गया हूँ। जो लोग गए हैं, जो अब जिनके बच्चे ठीक ठाक हो गए हैं, सेटल हो गए हैं, वो सब पहाड़ हैं, तब जाके यहाँ कुछ लोग रहेंगे, अदरवाइज ये एक दिन खाली हो जाएगा। ये जो लंबी लंबी रोडें हैं, ये चौड़ी चौड़ी रोडें हैं, ये बिजली जो भी यहाँ पे बन रहा है अभी, इसका कोई लॉजिक नहीं है। जहाँ लोग नहीं है तो वहाँ पे डेवलपमेंट का कोई मतलब ही नहीं बनता है, क्योंकि लोग अब यहाँ से धीरे धीरे करके पलायन कर रहे हैं और पलायन करने का अधिकार हर किसी को बनता है। कोई ये नहीं कह सकता कि हाँ भाई तू मत जा। तो ये एक हिसाब से गुस्सा भी है, सिंपल सी बात है। मैं कभी इस बात पर लेक्चर नहीं देता हूँ कि लोगों को क्यों पहाड़ नहीं छोड़ना चाहिए। मैं आज यहाँ आया हूँ इसलिए नहीं आया हूँ, मैं इस घर को हमेशा अपने इस पहाड़ के घर को मेंटेन रखता हूँ और हर छः महीने में कम से कम एक चक्कर यहाँ ज़रूर लगाता हूँ देखने के लिए कि यहाँ क्या सिचुएशन है, क्या चल रहा है। लोगों की तरह मैंने ऐसे नहीं किया कि उनके घर खंडहर हो गए, उन्होंने परमानेंटली छोड़ दिया। और इस कोविड कोविड ने तो लोगों को एक ऐसा ऐसा वो दे दिया है, सबक दे दिया है कि जिनको ये अब समझ में आ गया है कि यहाँ सेकंड होम क्यों ज़रूरी है, यहाँ लोगों को क्यों रहना चाहिए। जो लोग दिल्ली में या मुंबई में या कलकत्ता में या बेंगलुरु में डेढ़ डेढ़ साल से घर के अंदर बंद पड़े हैं, उनको अब शायद इस चीज़ का रियलाइजेशन हो रहा होगा कि हाँ भैया हमने बहुत बड़ी गलती की, अगर हमारे पास सेकंड होम का ऑप्शन होता, हमने अपने पैतृक गांव या इसको नहीं छोड़ा होता, तो आज इस लॉकडाउन में या इस महामारी में हम वहाँ जाके आराम से अपने बच्चों को रख सकते। देखो, बहुतों के फैमिली मेम्बर्स नहीं रहे, दुख तो है, अब दुख होने से कुछ नहीं होता है, ये हमारी गलतियों का नतीजा है कि उस टाइम पे जब ये कोविड की फ़र्स्ट वेव में ही लोग अगर टाइम पे, जैसे मैंने किया, मैंने मैंने दिल्ली जो है मार्च 2020 को ही मैंने जब कोविड के फ़र्स्ट वेव का वो आया था, मैंने तभी दिल्ली छोड़ दी थी। तब से मैं यहीं हूँ। कुछ टाइम यहाँ रहा हूँ, कुछ टाइम हल्द्वानी में रहा हूँ। तो मेरे पे तो ऑप्शंस हैं। तो इससे क्या है कि आपको ऐसी जगह पे उस टाइम पे माइग्रेट होना था जहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत कम हो, फ्रेश एयर हो, आपके पास इनफ स्पेस हो जहाँ पर आप खेल सकें, कूद सकें। और इसका मुझे बहुत फ़ायदा, बहुत हद तक ये फ़ायदा हुआ कि जो बच्चे रात दिन मोबाइल में, टीवी में बिज़ी रहते थे, वो अब खेलने कूदने में विश्वास करने लग गए हैं। और एक इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ ये है, जिस गिलोई को बाबा रामदेव, जिस गिलोई के पानी को बाबा रामदेव पचास पचास सौ सौ रुपये में बॉटल बेच रहे हैं, यहाँ वो इतनी मात्रा में है, इतनी मात्रा में है, मत पूछो। हर एक पेड़ पर आपको वही मिलेगा। इवन दो पेड़ के पेड़ जो हैं, उससे बटे पड़े हैं। वो उसकी मैं कुछ पिक्स क्लिक करके देखूँगा। मैं वही कल अपनी मम्मी को कह रहा था, मैंने कहा, मम्मी देखिए, यही गिलोय है जिसकी यहाँ कोई वैल्यू नहीं है। इवन दो पीपल लोग जानते तक नहीं है इसके बारे में कि हाँ ये इस, इतनी मर्ज की दवा है। और उसी रामदेव, वही रामदेव इसको जाके आगे जाके प्रोसेस करके लोगों को यही गिलोई, इन्हीं की गिलोई सौ रुपये बॉटल में बेच रहा है और लोग आराम से लेके उसको पी रहे हैं, कह रहे हैं कि ये इम्यून बूस्टर है। और जबकि बूस्टर तुम्हारे घर के बगल में है, तुम्हारे घर के बगल के पेड़ में है है ना? अब आप देख सकते हैं, लोग कहते हैं ना, पेड़ मत काटिए, पेड़ मत काटिए, यहाँ पेड़ों की कोई कमी नहीं है, पेड़ ही पेड़ पेड़ ही पेड़ पेड़ ही पेड़। एक और दो पेड़ के बीच में डिस्टेंस हार्डली आपको दस मीटर का भी नहीं है। ये कोई झूठ बोलने की बात नहीं है, जो चीज़ है सामने है। तो इस तरह का एनवायरनमेंट जब तक नहीं बनेगा, लोग गर्मी से भी मरेंगे, लोग बाढ़ से भी मरेंगे, और गर्मी, बाढ़ ये सब जो है वहीं ज़्यादातर होता है जहाँ पे इन चीज़ों की कमी होती है। Thanks to God, मेरे होशो हवास से मेरी एज आज की डेट में पैंतीस से चालीस होने वाली है। मैंने आज तक कभी नहीं सुना कि हमारे यहाँ कोई इस तरह का बादल फट के बाढ़ आ गई। नदी है नीचे, नदी में बाढ़ तो आती है, खैर वो तो डेफिनेटली ऊपर से पानी आएगा तो नीचे जाएगा ही जाएगा, लेकिन कभी इस तरह का नहीं हुआ कि यहाँ कोई पहाड़ गिर गया है, कोई ये हो गया है, वो हो गया, क्योंकि यहाँ पे इतने मात्रा में पेड़ हैं, इतने मात्रा में पेड़ हैं जिन्होंने इन पहाड़ों को एकदम जकड़ के रखा हुआ है, और एक से एक बड़े बड़े पेड़ हैं। तो यहाँ का इकोसिस्टम इतना सही है, लोग इनकी कदर करते हैं। यहाँ लोग जल्दी पेड़ तब तक नहीं काटते जब तक वो सूखता नहीं है, कच्चा पेड़ कोई नहीं काटता इधर, जबकि यहाँ पेड़ों की कोई कमी नहीं है। और मेट्रो सिटी में ये लोग अपने फायदे के लिए, अपने मॉल्स बनाने के लिए, अपने रोड्स बनाने के लिए बिंदास हो गए जहाँ पेड़ों की कमी है, बिना सोचे समझे दो चार पेड़ जो होते हैं उनको भी ऐसे काट देते हैं जैसे इनके बाप ने लगाए हों। हालांकि ये गलत है।
और यहाँ का आदमी एक पेड़ को तब तक नहीं काटता जब तक वो सूख ना जाए, जब तक वो गिर ना जाए। कच्चे पेड़ को काटने का मतलब ही नहीं बनता। दूसरी चीज़ है, यहाँ कोई वृक्षारोपण नहीं करता। जैसे लोग कहते हैं ना, पेड़ लगाओ पेड़ लगाओ, यहाँ पेड़ लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि इतनी मात्रा में पेड़ हैं, उनसे जो, उनके जो जो बीज हैं वो वो एक दूसरी जगह माइग्रेट करते हैं और खुद ही उग जाते हैं। सेल्फ ग्रोथ होती है उनकी। तो एक सूखता है तो चार उगते हैं। ये यहाँ का बेसिक सिस्टम है, ये यहाँ का इको सिस्टम है, जो मुझे, जो जो मैंने यहाँ नोटिस किया कि लोग पेड़ तो लगाते हैं लेकिन इतने पेड़ आ कहाँ से जाते हैं। तो सिंपल सा फंडा है, एक बड़ा पेड़ जब उसके बीज नीचे गिरते हैं तो हज़ार नए पेड़ उगते हैं। अगर उन हज़ारों में से देखा अगर सौ भी वो हो गए, नौ सौ अगर चलो डिस्ट्रॉय भी हो गए, सौ भी हो गए, फिर वो आगे जाके और ग्रोथ करते हैं। इसलिए ये आज इतना भयंकर जंगल है, यहाँ जाने में डर लगता है, मुझे तो डर लग रहा है। और एक टाइम ऐसा था इन जंगलों में हम लोग खूब खेलते थे। अब ठीक है, उस टाइम पर हमारे पास कोई खेलने में लेकिन ना तो वीडियो गेम थे, ना इस तरह की कोई चीज़ें थी कि हम खेल सकते थे, लेकिन हम इन्हीं जंगलों में खेलते थे। अच्छा, थोड़ा सा इधर भी देखें, इधर क्या है। लुक एट this. अब आप लोग कहोगे ना कि हाँ क्या है, ये है। नीचे नदी है, घास पेड़ इतने बड़े बड़े हैं कि दिख नहीं रहे, नदी में उतना पानी नहीं है, बट हाँ वो इतना सफिशिएंट पानी है कि उससे आगे जहाँ ये पानी जाता है वहाँ के लोग इसको पीने के लिए यूज़ करते हैं। एकदम प्योर जो ये कह सकता हूँ जो मिनरल वाटर बेच रहे हैं ना, उनकी औकात नहीं है इस तरह का पानी बना देने की। <clears throat> वो तो पानी में से सारा जो भी उसके मिनरल्स होते हैं वो सारे निकाल लेते हैं, बट इस पानी को पीने से आपको लगेगा आपने पानी पिया है। ये ये नेचुरल प्योर पहाड़ों के पेड़ों की जड़ों से निकला हुआ पानी है। ये देख सकते हो, जहाँ तक देखो आपकी नजर जाएगी जंगल ही जंगल है, पेड़ ही पेड़ है, ग्रीन ही ग्रीन है। तो इंसान जब इस तरह के इन्वायरमेंट में रहेगा या इस तरह के इन्वायरमेंट रहेगा तो उसकी 90 परसेंट जो उसकी जो डिजीज़ होते हैं, चाहे वो, वो उसकी एंजाइटी से लेके डिजीज़ हो या कई बार आदमी जो है खुश नहीं होता अपनी लाइफ से, एक हैप्पीनेस आती है इस तरह के इन्वायरमेंट को देखते हुए। और मैं यहाँ के बहुत खुश होता हूँ, इसलिए मैं हर छः महीने में यहाँ आता हूँ, एक हफ्ता, एक या दो हफ्ते यहाँ रहता हूँ, सब कुछ देखता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, घूमता हूँ। उससे मुझे शांति जो मेरे को अगले छः महीने के लिए बूस्टअप देता है कि हाँ भाई हमारे पास एक ऐसा ऑप्शन है जहाँ हम वक्त पड़ने पर रह सकते हैं, जा सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। आज की डेट में हर कोई आदमी हर चीज़ खरीद के खा रहा है, चाहे वो दिल्ली में रह रहा है, चाहे वो यहाँ रह रहा है। ठीक है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन ये भी है कि आप अपनी मतलब मैं खेती बाड़ी कर सकते हो, ठीक है, बेचने लायक नहीं होता, बट इतना हो जाएगा कि वो आपकी फैमिली के लिए सफिशिएंट हो जाता है। आप उसको सेल नहीं कर सकते और यहाँ के लोग सेल भी नहीं करते। और सबसे बेस्ट पार्ट मुझे कहाँ यही लगता है, लोग कहते हैं ना कि जो सामान हम मार्केट से खरीदते हैं that is क्या कहते हैं, वो आज की डेट में जो बन रहा है केमिकल्स यानी जो यूरियाज डाल के बनता है, यहाँ आपको यूरिया नाम की कोई कॉन्सेप्ट नहीं मिलेगी। प्योर ऑर्गेनिक फ़ूड, चाहे वेजिटेबल्स हो या आ, कुछ भी एनीथिंग जो भी ये लोग यहाँ होते हैं, चाहे दालें हों कुछ भी हो, जो भी यहाँ उगाते हैं। फ्रूट्स यहाँ बहुत हैं। अभी आ, मैं अभी आ, देख के आया था, हमारे कम से कम यहाँ दस से बारह मैंगोज़ की ट्रीज़ हैं। इतना मैंगोज़ है उनको कोई खाने वाला नहीं, मैंगोज़ ही मैंगोज़ हैं। ये बड़े बड़े पेड़ जितने भी दिख रहे हैं आपको अगर नजर आए तो सारे मैंगोज़ की ट्री हैं और जिसमें इतना मैंगोज़ है मत पूछो। यहाँ पे मंकीज़ बहुत हैं, वो बेचारे भी उतना नहीं खा पा रहे हैं जितना उनको करना चाहिए। हालाँकि मंकीज़ कहते हैं वो वेस्टेज के लिए फेमस होते हैं, कितना वेस्टेज करेंगे क्योंकि उत्पादन ही इतना ज़्यादा है। सो ये यहाँ की सिचुएशन है। इवन दो हमारे भी खुद इतने सारे आम के पेड़ हैं और मुझे खुद समझ नहीं आ रहा आमों का करना क्या है, और हम कुछ कर भी नहीं सकते, ना हम उनको कहीं ले जा सकते हैं, वही लोग खाएँगे और लोग हैं नहीं तो खाएँगे कौन, वैसे पड़े रहेंगे, या तो मंकीज खाएँगे या बर्ड्स जितने भी हैं वो सब उनको खाएँगे। और वही मैंगोज हम यहीं से एक बीस किलोमीटर आगे चले जाएं मार्केट में, तीस से चालीस रुपये किलो खरीद रहे हैं। तो ये मेरे गांव का एक छोटा सा वो है कि मतलब मैं जहाँ से हमारी उत्पत्ति हुई, हमारी ये जड़ है। और कहा गया है कि इंसान अगर अपनी जड़ को ना भूले तो उस वो कहीं भी पहुंच जाए, बुरे वक्त में उसको पता है मुझे कहाँ जाना है। अगर आप पेड़ की कि, किसी भी साख पर पहुंच गए, अगर आपको पेड़ की जड़ का पता है तो आप बुरे वक्त में या तूफान के टाइम पर आप उस जड़ पर आ सकते हो। लेकिन जो लोग अपनी जड़ों को भूल चुके हैं वो फिर मझधार में अटक जाते हैं। ये एक छोटा सा वो है, let's see.